आज हम agya chakra के बारे में बता रहे हैं कि agya chakra कहाँ होता है, ये किस जगह पर केंद्रित होता है। agya chakra जहाँ पर हम तिलक लगाते हैं, माथे के केंद्र में स्थित होता है। ये भौतिक शरीर का हिस्सा नहीं है, लेकिन इसे जो है प्राणिक प्रणाली का हिस्सा माना जाता है और इसे एक पवित्र स्थान बनाता है, जहाँ इसके लिए श्रद्धा दिखाने के लिए सिंदूर लगाया जाता है और ajna chakra जो है पीनियल ग्रंथि के रूप अनुरूप होता है। अब आपको कैसे पता चलेगा कि हमारा agya chakra खुल रहा है? क्योंकि agya chakra खुलना बहुत बड़ी बात होती है। भौहों के बीच में जो agya chakra होता है, जहाँ पर शिव जी का तीसरा नेत्र होता है, वहाँ पर ध्यान किया जाता है, ध्यान लगाया जाता है, अपने जो है ध्यान को यहीं पर केंद्रित किया जाता है। यहाँ पर पहले आप जब शुरू में अपने ध्यान को केंद्रित करेंगे तो काला काला नज़र आएगा, फिर नीला रंग दिखाई देता है, फिर पीले रंग की परिधि वाला होता है, नीले रंग भरे हुए गोले का एक अंदर में जो है विलीन होते दिखाई देते हैं और फिर एक पीली परिधि मतलब गोला कहते हैं, परिधि गोला को कहते हैं। तो एक नीला नीला गोला घूमता है और धीरे धीरे छोटा हो जाता है, फिर यह अदृश्य हो जाता है, गायब हो जाता है और इसकी जगह वैसा ही दूसरा बड़ा गोला दिखाई लेने लग जाता है। agya chakra का रंग कौन सा होता है? agya chakra जो है दो भौहों के मध्य में स्थित होता है और agya chakra का प्रतीक दो पंखुड़ियों का कमल है और यह कमल सफ़ेद और नीले गहरे से गहरा नीला रंग से मेल खाता है। सबसे पहले मूलाधार चक्र होता है जो वो जागृत होता है। ये जो हम आपको बता रहे हैं यह योग साधना के चक्र की संकल्पना का पहला चक्र होता है। तो सबसे शक्तिशाली चक्र हम आपको बता देते हैं जो शीर्ष पर होता है, उसे सहस्त्रसार कहते हैं। इसका प्रतीक कमल की एक हजार पंखुड़ियाँ जो होती हैं, ये सिर के सिर पर अवस्थित रहता है, स्थित रहता है और ये जो होता है सहस्त्रार बैगनी रंग का, और इसे जो है आंतरिक बुद्धि कहा जाता है। आंतरिक बुद्धि और दैहिक मृत्यु से जुड़ी हुई सारी जानकारी इसमें छिपी होती है। और जब हम ध्यान करते हैं क्या दिखाई देता है, हमने आपको पहले बताया कि काला रंग दिखाई देता है, अंधेरा दिखाई देने लग जाता है, अंधेरे में कहीं कहीं नीला दिखता है और फिर पीला दिखाई देता है और इसी प्रकार से कुंडलिनी शक्ति जागृत किया जाता है। यदि आपकी कुंडलिनी शक्ति जागृत होने लगेगी तो आप कुछ शारीरिक लक्षणों का भी अनुभव कर सकते हैं। चाहे जब रात में नींद खुल जाएगी आपको बहुत पसीना आएगा, रोने का मन करेगा, अपनी रीढ़ से ऊर्जा का तीव्र गति से गुजरना, ऐसा आप महसूस करेंगे, तब आप सोचेंगे कि हमारे साथ ये क्या हो रहा है। और जब कुंडलिनी शक्ति जागृत हो जाती है तब आपको कैसे अनुभव होगा? इसके लिए पहले व्यक्ति को उसके ऊपर का चक्र जो मूलाधार चक्र होता है, सबसे पहले हमने बताया, वो जो है अनुभव होने लगता है। कुंडलिनी तेजी से ऊपर उठती जाती है और किसी एक चक्र पर जा कर के रुकती है और उसके बाद फिर वो उठ, उठने लग जाती है, ऊपर उठने लग जाती है। अपने अंदर की शक्ति जागृत होने लग जाती है। स्वयं के प्रयास से, निरंतर अभ्यास करने से, असीम धैर्य के सम्मोहन के प्रयोग से इस प्रकार से आप ध्यान करना शुरू करेंगे। और जब भी आप कोई भी इस तरह का कार्य करें, यानी कुंडलिनी शक्ति को जागृत करें, गुरु का होना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि गुरु के बिना ज्ञान नहीं होता है और गुरु के बिना ये कोई भी कार्य आप नहीं करें, क्योंकि यह विद्या मन की एकाग्रता का, ध्यान का, धारणा का, समाधि का ही मिला जुला रूप होता है। तो ये सात चक्रों की खोज आपको हम आपकी जानकारी के लिए बता देते हैं कि इसकी खोज कैसे हुई। आधुनिक पश्चिमी चक्र प्रणाली के कई स्रोतों से उत्पन्न हुई, जो 1880 के दशक में ये शुरू हुई थी, रंगों की शुरुआत किया था। तो इस प्रकार से इसमें सात जो है चक्र होते हैं। और मूलाधार चक्र क्यों खराब होता है? मनुष्य की पशु प्रवृत्ति को नियंत्रित करता है। जब हमारे मन में ऐसे उल्टे सीधे विचार आते हैं, अर्थात हमारे खान पान की व्यवस्था में जब हम इधर उधर जाने लग जाते हैं, मतलब हम कुछ ऐसा वैसा चीज़ें खाते हैं और तरह तरह के जब हम गृह गृहस्थी में फंस जाते हैं, सुसुप्त अवस्था में मूलाधार तामसिक प्रवृत्ति को बढ़ाता है कि सोते रहना, काम में मन नहीं लगना, विभिन्न व्यंजनों के प्रति आसक्ति होना, अत्याधिक सेक्स करने की इच्छा जिसके अंदर इच्छा जागृत हो जाती है, तो ये जो है मूलाधार चक्र उनका समझ लीजिए कि खराब होता है। मूलाधार का चक्र जो होता है, मूलाधार चक्र बेसिक चक्र माना गया है। चैतन्य करके कम से कम समय में इसे जागृत करना चाहिए और अपने शरीर की नकारात्मक ऊर्जा को नष्ट करें। मूलाधार का मंत्र है ओम ह्रीम लंग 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 ह्रीम स्वाहा, ये मंत्र है इसका। और मनुष्य के शरीर के शक्ति के कितने केंद्र होते हैं और कुंडली जागरण के समय शरीर में दर्द क्यों होता है, शरीर में पहला चक्र कौन सा है आपको बता ही दिया मूलाधार। मरणोपरांत कौन सा चक्र दिया जाता है ये जो है हम आपको बता देते हैं। ये परमवीर चक्र कहते हैं इसको। ये तो सर्वोच्च होता है। शौर्य सैन्य अलंकरण है जो दुश्मनों की उपस्थिति में उच्च कोटि की सूरवीरता का इन्हें त्याग के लिए यह प्रदान किया जाता है और ज़्यादातर स्थितियों में यह सम्मान मरणोपरांत ही दिया गया है। तो ध्यान करने के नुकसान क्या हो सकते हैं? विशेषज्ञों का ऐसा दावा है, यदि कोई मेडिटेशन से लोगों में एंजाइटी अटैक आ सकता है, क्योंकि ध्यान लगाते लगाते आदमी कहाँ पहुँच जाएगा। इसीलिए गुरु के बिना ज्ञान नहीं होता और गुरु का होना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप कोई साधना करें, गुरु के सानिध्य में ही करें तो आपको दिव्य शक्ति मिल जाएगी। दिव्य शक्ति क्या होती है? संतों को ऊर्जा का केंद्र माना गया है और वो अपनी साधना से प्रकृति में फैली हुई ऊर्जा का संग्रह करता है और इसलिए अपनी संग्रहित ऊर्जा को अपने भक्तों के कल्याण के लिए बांटता है। जब हम जाते हैं गुरु जी की शरण में, गुरु जी हमारे ऊपर हाथ उठा करके आशीर्वाद देते हैं, हमारे ऊपर कृपा बन जाती है, वही दिव्य शक्ति होती है। अगर हमारे दी हुई जानकारी आपको अच्छी लगती है, आप कमेंट्स करके बताइएगा और किसी बारे में आपको जानकारी चाहिए तो हमारे से पूछ लीजिएगा। हमारा नंबर, अगर आपको अपनी कुंडली दिखानी है तो अपना जो है जन्म समय, महीना, सन, जन्म स्थान, नाम वगैरह भेजिए तो हम आपको पूरी जानकारी देंगे। पूरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।